तो गाईज अभी हम फैंस Avengers Infinity War के गम से उभरे भी नहीं थे कि Avengers की 4th Entitle मुवी का साइनॉपसिस हमें order आने आ गया Avengers Infinity War most probably अभी तक की best Marvel movies में से एक है और होगी भी क्यों नहीं ये Marvel की 10 साल की मेहनत जो है पर इस मुवी के end में Thanos की एक चुटकी ने हम फैंस को हैरान करके रख दिया जब एक एक करके कई साइस सूपर हीरोज धूल बनते चले गए और लास्ट में Captain Marvel के आने का हिंट मिला तो हम मैंसे कई फैंस इस चीज के लिए पूरी तरह शियोर है कि इन सारे मरे हुए सूपर हीरोज में से सबके सब Avengers की 4th Entitle मुवी में वापस ज़रूर आएंगे और हम फैंस की ये थियोरी बिल्कुल सही निकलने वाली है तो गाइस मैं हुआ मनसे ना और आज हम बात करने वाले है Avengers की 4th Entitle मुवी के साइन आपसिस के बारे में तो स्पोईलर्स का ध्यान रखते हुए चले शुरू करते हैं तो बेशक हम सभी फैंस Avengers Infinity War के एंड में हैरान रह गए हो पर उनका सोचिये जो casually ये मुवी देखने आये होंगे वो लोग यानि कि आपके मुमी पापा या अमिताब बच्चन ये लोग पका इस मुवी की एंडिंग को देखके ठगा सा फील कर रहे होंगे पर कोर फैंस जानते हैं कि जो गए हैं वो वापस ज़रूर आएंगे जैसे बाहुवली का बेटा लडने आता है बाहुवली 2 में तो लाइसेंस ग्लोबल नाम के एक मैगजीन जिसने Infinity War का भी साइन आपसिस रिवील किया था उन्होंने अपने लेटेस्ट इशू में Avengers की 4th Untitled Movie का साइन आपसिस यानी एक छोटी सी समरी रिलीस करी है इस समरी में लिखा है कि Avengers की 4th Untitled Movie 22 Movies का क्लाइमेक्स है जो की ओडियंस को एक Epic Journey का टर्निंग पॉइंट दिखाएगी यहां हमारे प्यारे सूपरिजो समझ जाएंगे कि ये रियालिटी कितनी नाजुक है और इसे बनाए रखने के लिए उन्हें सैक्रिफाइस करना ही होगा इससे बड़िया ट्रांसलेशन मैं नहीं कर सकता तो यहां कुछ चीज़े तुरंत नोटिस की जा सकती है पहला 22 मुवी का कल्मिनेशन यानि क्लायमेटिक पॉइंट दूसरा टर्निंग पॉइंट तीसरा फ्रेजाइल रियालिटी और चौथा सैक्रिफाइस तो बाकी पॉइंट तो बाद में डिसकस करेंगे पहले बात करते हैं सैक्रिफाइस की हम जानते हैं कि अपने रॉबर्ट डाउनी जूनियर और क्रिस इवांस हमें एवेंजर्स की फोर्थ उंटाइटल मुवी के बाद नहीं दिखेंगे प्लस थौर का रोल प्ले कर रहे क्रिस हैंसर्स का कॉन्ट्रैक्ट भी इस मुवी के साथ खतम हो गया तो क्या इस सेक्रिफाइस का मतलब है कि अपने तीन बड़े और महान सूपर हीरोज इस मुवी में नहीं बचेंगे अब बात करते हैं 22 मुवी के कल्मिनेशन की तो इन 22 में से 19 तो आप जानते ही हैं 2008 की आयंड मैं से लेकर रिसेंटली आये इनफिनिटी वर को मिला के मार्विल सिनेमाटिक उनिवर्स से 19 मुवीज रिलीज हो चुकी हैं और इस साल जुलाई में आ रही एंट मैं दा वॉस और अगले साल मार्च में आ रही कैप्टन मार्वल के साथ टोटल मुवीज हो जाएंगे 21 और फिर एवेंजर्स की 4th अंटाइटल मुवी 22 तो इस हिसाब से इस सारी मुवीज का अंत होगा एवेंजर्स की 4th अंटाइटल मुवी में मतलब कि एक पूरा सागा कंप्लीट अब बात करते हैं टेंडिंग पॉइंट की तो आदे उनवर्स का मरना के टेंडिंग पॉइंट नहीं था जो इस मुवी में भी हमें टेंडिंग पॉइंट देखने को मिलेगा रिसेंटली सामने आये एवेंजर्स की 4th अंटाइटल मुवी के सेट इमेजिस हमें साफ साफ बता रहे हैं कि इस मुवी में हमें इसा हो सकता है कि अलग-अलग अलग अलग इंफिनिटी स्टोंस के लिए टाइम में पीछे जाएं और इतनी टाइम ट्राइलिंग से रियालिटी को खत्रा हो जाए जिसके लिए सैक्रिफाइस की जरूत पड़े इन सब के साथ इन थियोरिस को और मजबूत कर रहे हैं ये हाल ही में सामने आए सेट इमेजिस जहां हम लोकी को शील्ड हली कैरियर में देख सकते हैं वो भी अपनी पहली अवेंजर्स मुवी वाले कॉस्ट्यूम में साथ ही साथ इन गार्ड्स में से एक है टोनी तो अब हम अंदाजा लगा सकते हैं कि यहां क्या होने वाला है तो इतना सब कुछ सामने आया इस छोटे से साइन आपसिस से एवेंजर्स की फोर्थ अंटाइटल मुवी की शूटिंग इस साल जनवरी में खतम हो चुकी थी जिसका मतलब हम फैंस उमीद लगा सकते हैं कि इस साल हमें इस मुवी का ट्रेलर जल्दी देखने को मिले तो गाइस ये थी वीडियो एवेंजर्स की फोर्थ अंटाइटल मुवी के बारे में हमें उमीद है कि डिजनी हमें इस मुवी का ट्रेलर जल्दी ही दिखाएगा पर फिर भी अगर हमसे कोई डिटिल मिस हो गए हो या आपके वास कोई नया फैक्टर स्मूज से लेटेड तो फ्लीज हमें करेंट में ज़रूर बताएं साथी साथ हमें ये बताएं कि आपके हिसाब से इस सेक्रिफाइज में कौन-कौन से सूपर हिरोज मारे जाएंगे उपर से लेटे सूपर विद्यूज और आसम सूपर फैक्ट्स के लिए हमें फेस्बुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और गूगल पर से फॉलो करना ना भूले हम हर जगा है तो गाइस अगर आप एवेंजर्स को कॉमिक्स में देखना चाहते हैं तो मैं आपको हमारी इंफिनिटी कॉमिक सीरीज रेकमेंड करूंगा साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेर ज़रूर करें और इसे कई साथ सूपर के इंटेंट के लिए हमारी चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक यू गाइज दिस इस अमन्सिना और यू आर सूपर सूपर पीस